हेलो दोस्तों, welcome to Mota Bhai original. मैं हूं मोटा भाई और इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि किस प्रकार से एक काइट टूर्नामेंट के अंदर कितने शर्तें और नियम होते हैं जिनको पालन करके ये पूरा टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है। <clears throat> तो आपने इनॉग्रेशन वीडियो देखी है, इनॉग्रेशन वीडियो में क्या क्या हुआ हमने वो दिखाया। अब जो वीडियो है वो है नियम और शर्तें। तो मेरे पास नियम शर्तें सारी यहाँ पे लिखी हुई हैं, तो मैं आपको एक एक करके शायद नियम शर्तें बताऊंगा और कुछ तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है जो आपने आज तक सोची नहीं हो। तो टोटल 25 नियम व शर्तें इन्होंने मेंशन की हुई हैं। सबसे पहला नियम है वो है टूर्नामेंट के सभी मैच <clears throat> ढेमुआ घाट रैनाही में होंगे। सभी टीमों को उनके मैच वाले दिन सुबह 10 बजे कमेटी को अपनी उपस्थिति बतानी होगी। 10:30 बजे मैच शुरू हो जाएगा। दूसरा नंबर, टीम के समय से मैदान में ना पहोंचने पर हर 1 घंटे पर उसकी टीम का एक पेज कटा हुआ दे दिया जाएगा। इसी तरह अगर दोनों ही टीमें समय पे नहीं आती हैं तो दोनों टीमों का एक एक पेज हर घंटे कम कर दिया जाएगा। पहले राउंड में फैजाबाद से बाहर की टीमों को अपने देर से पहुंचने की सूचना कमेटी को देनी होगी। तीसरा है, सभी टीमों में 4 खिलाड़ी होंगे, इनमें से एक मैच में 3 खिलाड़ी मैच ला सकते हैं, बीच में खिलाड़ी बदला नहीं जाएगा। अगले मैच में 4 खिलाड़ी में से कोई भी 3 खिलाड़ी ला सकते हैं। प्रत्येक मैच 9 पेज का होगा, हर खिलाड़ी को 3 पेज मिलेंगे। वह 1 या 3 पतंगों से 9 पेज काट सकता है, लेकिन अपनी 3 पेज कट जाने पे वह चौथा पेज नहीं ला सकता। ओके, तो 9 पेज है, एक टीम में 4 खिलाड़ी, 4 में से मैच जो लड़ाएंगे वो 3 लड़ाएंगे, प्रत्येक प्लेयर को 3 पेज मिलेंगे, टोटल 9 पेज, और जो पहले 9 काटेगा वो जीतेगा। चौथा पॉइंट है, सभी टीमों को अपनी एंट्री फीस की रसीद या उसकी फोटो लाना अनिवार्य है, ऐसा ना होने पर उनका फॉर्म नहीं भरा जाएगा। पांचवा, सभी टीमों को फॉर्म भरते समय खिलाड़ियों का नाम लिखना अनिवार्य है, जो कि मैच के बाद बदले नहीं जाएंगे। तो मतलब मैच से पहले 4 नाम देने हैं, उसमें से 3 प्लेयर पतंग उड़ाएंगे और ये लिखा जाएगा, हमने आपको अपने इनॉग्रल वीडियो के अंदर दिखाया था।
<clears throat> छठा, जिस भी शहर की टीम लड़ाएगी उसके 3 खिलाड़ी जो मैच लड़ा रहे हैं उनमें से कम से कम एक खिलाड़ी उस शहर का होना अनिवार्य है। अगर कोई खिलाड़ी किसी दूसरे शहर की टीम से लड़ा रहा है तो आपत्ति होने पर उसे अपनी शहर की टीम के खिलाफ बैठना पड़ेगा। तो मतलब अगर जयपुर की कोई टीम है तो जयपुर की टीम के अंदर जो जयपुर की टीम मैच लड़ाएगी उसके अंदर कम से कम एक प्लेयर जयपुर का होना चाहिए। मतलब अगर जयपुर की टीम आई तो उसने अपने 4 प्लेयर लिए, तो इसमें 3 प्लेयर लड़ा रहे हैं तो एक प्लेयर जयपुर का होगा, बाकी एक बीकानेर का हो सकता है, एक जोधपुर का हो सकता है। इस तरीके से टीम बनेगी। फिर सातवां पॉइंट है, सभी टीमों को अपनी बिल्कुल सीधी पतंग उड़ानी होगी। कमेटी की कॉल के बाद केवल 15 मिनट का समय मिलेगा। इस समय में खिलाड़ी को अपनी सही पतंग लेकर क्रीज पर आना होगा। पतंग खराब होने या वह किसी भी कारण पतंग बदलना चाहते हैं तो इसी 15 मिनट में बदल सकते हैं। 15 मिनट के बाद उसका एक पेज टाइम आउट से काट दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप ये सातवां नंबर पॉइंट ये कहता है कि जो आप पतंग उड़ाएंगे वो एकदम सीधी खींचनी चाहिए। अगर सीधी खींच रही है तो वो सीधे खींचते में लेफ्ट या राइट नहीं, एकदम सीधी पतंग आनी चाहिए, नीचे उतरते हुए सीधी आनी चाहिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। आठवां पॉइंट, manjha किसी भी कंपनी का 30 नंबर 100% सूती 6 तार का मान्य होगा। 1 और 1 2 3 या 80 57 गन आदि मंझे की शिकायत आने पर उसकी मजबूती जांची जाएगी। manjha 1 किलो 50 ग्राम से 1 किलो 600 ग्राम तक का भार 20 सेकंड तक सहन करेगा, वही manjha पास किया जाएगा। इससे अधिक भार उठाने वाला manjha गलत माना जाएगा और जिसका manjha गलत पाया जाएगा उस टीम को टूर्नामेंट से हटा दिया जाएगा।
चलो चलो उठाओ उठाओ उठाओ, रेडियो रिकॉर्डिंग हो रही है।
आ जाओ पीछे जाओ भाई साहब, हल्का पीछे आओ। कितना है ये?
1 किलो तो ले लिया, ठीक है, नीचे डालो। अब 1.5 किलो लाओ, 1 किलो 500 ग्राम हो गया ये, ठीक है जी। चलो चलो देख लो, जैसे कह रहा वैसे कर लो। उठाओ।
9 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये थर्ड एम्पायर ऐसा रिव्यू है, जैसे कि थर्ड एम्पायर लिमिटेड मिलते हैं उसी तरह। प्रोटेस्ट फीस, 500 रुपए होगी। प्रोटेस्ट सही होने पर फीस वापस कर दी जाएगी, प्रोटेस्ट गलत निकलने पे फीस वापस नहीं होगी। 10वां पॉइंट है, पेच 600 गज पर फेरा जाएगा। 500 गज से कम होने पर पेच कैंसिल कर दिया जाएगा। दूर का पेच 700 गज से 850 गज तक फेरा जा सकता है। ठीक है, पेच फिर अगले पॉइंट पे आते हैं दोस्तों। पेच फंसकर दूर होने पर फ्रंट एम्पायर को दिखने तक या एम्पायर के अपने विवेक पर कैंसिल किया जाएगा। पतंग पेच में जमीन पर गिरने या जमीन पर छू जाने पर पेच कटा हुआ या बराबर दिया जाएगा। तो अगर किसी ने नीचे मारा और ये पेच पतंग जमीन भी छू गई तो ये पतंग कटी मानी जाएगी। यानी अगर पेच में काट काट नहीं होती है तो जिसकी पतंग जमीन पर छू जाएगी उसका पेच काट दिया जाएगा। और अगर काटने के बाद नीचे वाले ने मारा, इसने काट दिया, ये कट गया, मुड्ढा दिखाने से पहले छू जाती है तो बराबर बना जाएगा। मतलब इसने काट दिया, ऊपर करके मुड्ढा दिखा दिया, तो ऊपर का पतंग का टॉप होता है इसे मुड्ढा कहते हैं, तो ठीक है। अगर नहीं दिखाया और जमीन पे छू गई तो ये पेच बराबर हो जाएगा। या अगर ये काटते काटते चले गए, छू गए, ये पतंग हवा में रहेगी, ये छू गए तो ये पतंग कटी मानी जाएगी। तो इंपॉर्टेंट है पेच। इसमें 12वें नंबर में जो इसमें पेच जो ये रूल है इसके अंदर भी पेच है, सुनिए। पेच में पतंग किसी बिल्डिंग या पेड़ के पीछे जाने के बाद 30 सेकंड्स में वापस ना दिखाई देने पर पेच काटा माना जाएगा। ठीक है, 13वें नंबर पॉइंट पे आते हैं दोस्तों। क्रीज केवल फ्रंट एम्पायर ही सेट करेगा। ओके, किसी भी टीम का खिलाड़ी क्रीज को उठाकर इधर उधर नहीं कर सकता। दोनों क्रीज के बीच की दूरी, पेंच के रेंज, हवा का रुख या फ्रंट एम्पायर की सलाह से ही तय की जाएगी। क्रीज 14 नंबर पॉइंट है, क्रीज आउट पूरा पैर एक या दोनों बाहर होने पर ही माना जाएगा। एड़ी या पंजा क्रीज पर छूते रहने पर क्रीज आउट नहीं माना जाएगा। चरखी दिखाने वाला अंदर या बाहर कर सकता है। तो अभी 15 पॉइंट आ रहा है। विरोधी टीम को क्रीज की वीडियो बनानी होगी। बिना वीडियो के विवाद की स्थिति में उसकी बात मान्य नहीं होगी। 16वां पॉइंट, किसी भी खिलाड़ी द्वारा कमेटी, एम्पायर किसी दूसरे खिलाड़ी से दुर्व्यवहार करने, अपशब्द कहने या झगड़ा करने पर उसकी टीम पर जुर्माना किया जा सकता है या टूर्नामेंट से बाहर किया जा सकता है। तो गुड रूल, फेयर रूल। 17, किसी भी पूल के पहले राउंड में वॉक ओवर होने पर वॉक ओवर होने पर कमेटी उसकी जगह दूसरी टीम को लड़वा सकती है। 18वां पॉइंट है, कमेटी किसी भी मैच या प्रोग्राम को कभी भी बदल सकती है। 19वां पॉइंट है, पतंग का साइज, जो हमने अपनी इनॉग्रेशन वीडियो में दिखाया था, पतंग का साइज कैसे नापते हैं। ठड्डा 23 इंच से लेके 23.5 इंच और कमानी 26.5 इंच से लेके 27 इंच तक। मैच शुरू होने से पहले सभी खिलाड़ियों को अपनी पतंग कमेटी में लाकर चेक करानी होगी। कमेटी सही माप की पतंग पर मोहर लगाकर साइन करेगी। बिना मोहर और साइन वाली पतंग मान्य नहीं होगी। ओके, 20 नंबर पॉइंट है, पतंग का रंग गहरा जैसे काला या नीला होना चाहिए। हल्के रंग की पतंग मान्य नहीं होगी। पतंग पर हल्का डिजाइन जैसे पतली मांग, तौक, पर्री, बद्दी, तारा, चांद आदि ही मान्य होगा। तो दोस्तों कई पतंगें ऐसी डिजाइन की होती हैं जैसे light green, light blue, light yellow या रेड, ये पतंग नहीं चलती हैं क्योंकि जब एक डिस्टेंस पतंग पर हो जाता है तो ये पतंगे अगर सूरज की रोशनी पड़ते ही ये पतंगे गायब हो जाती हैं, तो ये दिखती नहीं है, तो ऑपोनेंट को इसमें लड़ाने में दिक्कत होती है। तो इसलिए पॉइंट एक वैलिड पॉइंट है और उसको मैं फील कर चुका हूं। और 21 नंबर पॉइंट है, पतंग पर सामने कोई भी चमकदार स्टिकर या चमकीला टेप नहीं लगा होना चाहिए। आपत्ति होने पर पतंग हटवाई जा सकती है और हटवाने के बाद फिर 15 मिनट के अंदर दोबारा एक नई पतंग वहां पे प्लेयर को लानी होगी। तो वही ऊपर वाला रूल लग जाएगा दोस्तों। 22वां पॉइंट है, हम लोग लास्ट 4 पॉइंट पे आ गए हैं। 22 पॉइंट कहता है किसी भी टीम का अगर कोई भी सदस्य मैदान में शराब पीते, सट्टा लगाते, जुआ खेलते पकड़ा जाता है तो टीम को टूर्नामेंट से बाहर किया जा सकता है। तो दोस्तों it's a very very good important point. हम लोग के लास्ट 3 पॉइंट है रह गए हैं। फ्रंट एम्पायर और कमेटी का फैसला अंतिम होगा, कोई भी चैलेंज नहीं करेगा। फ्रंट एम्पायर द्वारा पेच सही होने के बाद पतंग का कन्ना खुलना, पतंग फटने पर खिलाड़ी को क्रीज में रहते हुए पतंग को क्रीज पर उतारना होगा, तभी उसका पेच बचेगा। ऐसा ना होने पे उसका पेच काटा माना जाएगा। अगर इसी तरह अगर कन्ना खुली या फटी पतंग से दूसरे खिलाड़ी की पतंग कट जाती है तो कटा हुआ पेच कन्ना खुली या फटी पतंग के हक में जाएगा। फ्रंट एम्पायर या सीटी या कटी हुई झंडी देखने के बाद ही क्रीज में रहते हुए क्रीज तक पतंग उतारने पर शर्त समाप्त हो जाएगी। 25वां पॉइंट, लास्ट पॉइंट, जो भी टीम टॉस जीतेगी उसे साइड और ऊपर या नीचे का पहला पेच लड़ाने का अधिकार होगा। तो सबसे पहले मैच में एक टॉस होता है, जो टॉस जीतता है वो तो या तो साइड मांग लेगा या वो पेच नीचे से लड़ाने का अधिकार मांग लेगा। तो दोस्तों आपने ये 25 रूल सुने MOTA BHAI ORIGINAL पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe Mota Bhai original. So thanks from Mota Bhai, और patang उड़ाते रहिए, मजे करते रहिए। बाय।